हेलो बच्चों, welcome to easy school classes. Class 10th की Maths का हम देख रहे हैं चैप्टर Trigonometry का चैप्टर नंबर 8, और इस वीडियो में हम देखेंगे एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर 1। तो देखो बच्चों, ये जो एक्सरसाइज 8.2 है ये बेसिकली आपकी बात करेगी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो वैल्यूज़ के ऊपर, ठीक है। सो आपके जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो वैल्यूज़ हैं, कुछ कॉमन एंगल्स हैं जिसके ऊपर इसमें क्वेश्चंस होंगे, जैसे कि 0 डिग्री पे क्या वैल्यू होती है sine theta, cos theta and so on, ऐसी 30 डिग्रीज पे, 45 पे, 60 पे एंड 90 डिग्रीज पे। तो उन सबको सॉल्व करने के लिए हम जो टेबल का यूज़ करेंगे वो टेबल मैंने यहाँ पे बनाई हुई है। तो हर क्वेश्चन में मैं इस टेबल का यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। सो आप भी इस टेबल को नोट कर लीजिए कि कैसे हम इनको यूज़ करेंगे, क्या-क्या वैल्यूज़ होती हैं। तो चलिए सीधा क्वेश्चन को शुरू करने से पहले एक चीज़ और करनी है कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि सारे वीडियोस के अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 के यहाँ पे हमें दिए हैं 5 पार्ट्स, पांचों पार्ट्स को इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन 1, पहला पार्ट, साइन 60 डिग्री किसकी वैल्यू निकालनी है वो देखो, sine 60 degree cos 30 degree plus sine 30 degree cos 60 degree, मुझे इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो अगर मुझे इन सारे एंगल्स की वैल्यू पता है तो, तो बहुत सिंपल है करना। तो इसको हम यहाँ रख लेते हैं अपनी शीट को, टेबल जो हमने बनाई हुई है। अब देखो साइन 60 कितना है, साइन 60 की वैल्यू है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ पे लिख दो इसकी जगह रूट थ्री बाई टू। ऐसे देखो कॉस 30 की वैल्यू कितनी है, root three by two plus अब साइन 30 की वैल्यू देखो कितनी है, one by two into cos sixty, cos sixty की वैल्यू कितनी है, वन बाई टू। तो ये कितना हो गया, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर एक तरह से, तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर। ऐसे ही ये कितना हो गया, one by four. So this will come out to be three plus one by four और फोर बाई फोर और सिंपल वन। तो जो आंसर है पहले पार्ट का that is 1। तो मैं यहाँ पे भी लिख देता हूँ आंसर साथ साथ, इसका आंसर है 1, ठीक है। कोई डाउट? बहुत सिंपल है, अगर डाउट आपको आता है तो आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन के अंदर पोस्ट कर सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2, सेकंड पार्ट देखते हैं इसका। तो सेकंड पार्ट में क्या पूछा गया है हमसे, इसमें ये हमसे पूछा गया that is Two times tan square forty five degree plus cos square thirty degree minus sine square sixty degree. इसकी वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है। सो अगेन हम अपनी टेबल को रख लेते हैं। अब देखो टेन फोर्टी फाइव कितना है, टेन फोर्टी फाइव है one, so it is equals to two into one का स्क्वायर। लिखना आपको ज़रूर पड़ेगा, चाहे आपको पता है कि वन का स्क्वायर वन होता है, बट आपको लिखना पड़ेगा। ऐसी कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री के कॉस थर्टी की जो वैल्यू है उसका स्क्वायर, कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी है, root three by two, so root three by two का स्क्वायर माइनस, अब साइन सिक्सटी की वैल्यू देखो कितनी है, root three by two, so root three by two का स्क्वायर। ठीक है, अब देखो इसमें सिंपल सी एक चीज़ आपको दिखेगी यहाँ पे कि ये रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर प्लस वाली टर्म है और ये रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर माइनस टर्म है, तो ये दोनों टर्म्स तो एज इट इज़ कैंसिल हो गई। तो क्या बचा, two into one that is two. तो सिंपल आंसर यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास, टू। सो इसका जो आंसर है सेकंड पार्ट का, इसका आंसर है टू। ठीक है, सो ये दो पार्ट आपको क्लियर है कैसे किए, बहुत सिंपल है इनको करना, सिर्फ आपको वैल्यूज़ पता होनी चाहिए हर एंगल के लिए। अब देखते हैं part number three. Part number three क्या कह रहा है, cos forty five degrees divided by secant of thirty degree plus cosec of thirty degree. ठीक है, सो अगेन हम अपनी टेबल को देखेंगे, हमें निकालना है cos forty five. So cos forty five कितना दिया हुआ है आपको, one by root two. So cos forty five की जगह लिख दो one by root two. Then sec thirty, अब सेक थर्टी कितना है, two by root three, so two over root three plus cosec thirty. अब कोसेक थर्टी कितना दिया हुआ है आपको, टू। सो यहाँ पे आप कोसेक थर्टी की जगह रख दो टू। ठीक है, तो आपको ये मिलेगा। अब इसको सॉल्व करते हैं। सो ये क्या हो जाएगा, one by root two, two plus two root three divided by root three. ठीक है, सो यही मिलेगा। देन इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, ये ऊपर चला जाएगा, so it is root three divided by root two multiplied by two plus two root three.
ठीक है। सो अब इसको हम सिंप्लीफाई करने के लिए क्या कर सकते हैं हम, देखो सो रूट थ्री ऊपर नीचे मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ इस टर्म के नेगेटिव से, ठीक है। सो किससे करूँगा, root three into root two, two minus two root three divided by root two, two plus two root three multiplied by इसी टर्म से, ताकि अगर आप देखोगे तो मैं इसको इसको कैंसिल कर दूँ तो मुझे मिलेगा वन, तो मुझे मिलती है यही टर्म वापस, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो लिख दो, आ, root two, two minus two root three, ठीक है। तो अब देखो इसको सॉल्व करो तो क्या मिलेगा आपको यहाँ पे, you will get two root six minus two into three root two divided by two four minus twelve, ठीक है। अब ये आपको अगर समझ में नहीं आया कि इससे हम यहाँ तक कैसे पहुँचे तो मैं आपको बता देता हूँ। इस वाली टर्म को देखो जो आपके न्यूमरेटर में है, इसको ये कितना हो गया रूट सिक्स, अंदर है two minus two root three. तो अब मैं इसको अगर सॉल्व करता हूँ तो क्या मिलता है मुझे, टू रूट सिक्स माइनस, अब अगर देखो मैं इसको रूट सिक्स को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ root three into root two, और ये क्या हो गया टू रूट थ्री, ठीक है। तो ये रह गया two root six minus root three into root three कितना होता है two, and so two into three जो इससे इससे है एंड रूट टू। तो न्यूमरेटर वाली टर्म समझ में आ गई आपको कैसे आई ये वाली। अब देखते हैं डिनोमिनेटर वाली कैसे आई। तो root two into root two कितना हो गया टू, और ये क्या है A plus B A minus B, ये क्या होता है A square minus B square. So A का स्क्वायर कितना आ गया फोर माइनस बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर कितना हो गया फोर इंटू थ्री ट्वेल्व। तो इस तरह से आपकी डिनोमिनेटर वाली टर्म आ गई, ठीक है। सो आपको पता होना चाहिए कि सिंप्लीफिकेशन भी कैसे हो रहा है, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे एग्जाम टाइम के ऊपर। सो यहाँ पे आप सिंपल आप देख सकते हो टू से टू कैंसिल हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे टू कॉमन भी ले लेता हूँ तो पहले कॉमन ले लेते हैं। सो टू कॉमन ले लेते हैं तो क्या मिलेगा मुझे root six minus three root two divided by two and multiplication में four minus twelve is minus eight. So हम सिंपल टू से टू कैंसिल कर सकते हैं। सो फाइनल आंसर क्या मिलेगा मुझे यहाँ पे, अगर मैं माइनस यहाँ से ऊपर से कॉमन ले लूँ so three root two minus root six divided by eight. So this is the answer of पार्ट थ्री क्या आंसर आया? Three root two minus root six divided by eight. ठीक है, सो थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन का ही पार्ट है कि सिंप्लीफिकेशन हम किस तरीके से कर रहे हैं। Now let us see part four. Part four में हमें ये वाली टर्म दी हुई है, इसकी वैल्यूज हमें फाइंड आउट करनी है। So we will, uh, do here only, यहीं कर लेते हैं इसे। अब देखो साइन थर्टी कितना होता है, यहाँ पे देखो साइन थर्टी होता है वन बाई टू, तो लिखते चलो यहाँ पे आप simple. So one by two plus tan forty five कितना है, tan forty five is one, so plus one minus cosec sixty, so cosec sixty is two over root three divided by, अब यहाँ पे क्या है secant of thirty, secant of thirty कितना होता है टू ओवर रूट थ्री। ठीक है, so two over root three plus cos sixty, cos sixty की वैल्यू कितनी है वन बाई टू। Then हमारे पास है cot forty five, cot forty five होता है आपका सिंपल वन, सो प्लस वन। अब इसको मुझे सॉल्व करना है, इसको मुझे बेसिकली सिंप्लीफाई करना है एक तरीके से। सो देखो इसमें हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम रूट थ्री को अगर डिनोमिनेटर में रख लेते हैं पूरा, सो क्या होगा root three plus two root three minus four divided by two root three. ठीक है, सिंपल हमने एलसीएम लिया है यहाँ पे टू रूट थ्री और बाकी टर्म्स को मल्टीप्लाई करा है जो जो उसमें मिसिंग थी। सिंपल हमने एलसीएम वाला कॉन्सेप्ट यूज़ किया यहाँ पे। Then यहाँ पे भी हम टू रूट थ्री को एलसीएम ले लेते हैं नीचे भी, तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पे, सो ये बन जाएगा मेरा four plus this is root three plus two root three. ठीक है, सो ये टू रूट थ्री से टू रूट थ्री तो कैंसिल हो गया ये वाला, सो इसको कैंसिल आउट कर दो। सो then अब क्या बचेगा हमारे पास, we will have this three root three minus four divided by three root three plus four. ठीक है, then multiplication में three root three minus four divided by three root three minus four.
सो ये वाला जो बेसिकली आया है ये आ, जिस आइडेंटिटी से आया है वो सिंपल सी आइडेंटिटी है जो क्या कहता है कि ए माइनस बी का square is equals to A square plus B square minus two A B. मतलब अगर आप इसको देखोगे तो इसको मैं three root three minus four का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। इसको अगर आप देखोगे तो इसको मैं लिख सकता हूँ three root three plus four multiply by three root three minus four. So उसी चीज़ को हमने यहाँ पे सिंपल लिखा है। सो, अब देखो ये क्या बन जाएगा, this is simple three root three का square plus four square minus twenty four root three divided by three root three का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा twenty seven plus sixteen minus twenty four root three divided by twenty seven minus sixteen. Further solve करेंगे तो सिंपल मिलेगा forty three minus twenty four root three divided by eleven. So this is the answer of this fourth part. तो सिंपल है कि सिंप्लीफिकेशन आपको थोड़ा सा आना चाहिए करना कि किस तरह से हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं, ठीक है। So now let us see the fifth part. So अब देखते हैं फिफ्थ पार्ट जो कि लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का। So five into cos square sixty degree, तो कॉस सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है one by two. So five into one by two का square plus four into sec square thirty degree, तो सेक थर्टी कितना है two by root three, so two by root three का square minus tan square forty five degree, tan forty five कितना होता है वन, तो वन का square divided by sine thirty का square, sine square thirty degree तो साइन थर्टी का स्क्वायर यानी वन बाई टू का square plus cos square thirty degree यानी कॉस थर्टी का स्क्वायर यानी रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर। तो वैल्यूज हमने लिख ली टेबल से, अब हमें सिंपल इसे सिंप्लीफाई करना है। तो ये क्या हो गया five into one by four plus four into four by three minus one divided by one by four plus root three by two का स्क्वायर क्या उतना होगा थ्री बाई फोर, ठीक है। सो ये कितना आ गया simple five by four plus sixteen by three minus one divided by four by four फोर बाई फोर हो जाएगा या one plus three by four, four by four हो जाएगा। सो नीचे वाली टर्म तो कितनी हो गई आपकी, ये वाली टर्म तो सिंपल वन हो गई, तो इसको अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है अब। तो अब यहाँ पे देखो कितना आ गया ये, तो बेसिकली यहाँ पे अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा सही टर्म को तो मुझे एलसीएम कितना मिलेगा, ट्वेल्व। सो फाइव इंटू कितना करेंगे, five into three that is fifteen. Sixteen को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से, तो sixteen into four sixty four minus twelve, तो ये कितना आ गया, seventy nine minus twelve by twelve which is equals to sixty seven by twelve. So this is the answer of fifth part, जो कि लास्ट पार्ट था इस क्वेश्चन का। So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.